हेलो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम कक्षा चार पाँच की गणित की जो कार्य पुस्तिका है सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस की, उसमें कार्यपत्रक सैंतीस हल करेंगे। दक्षता है कैलेंडर पर एक विशेष दिन तथा दिनांक को पहचानने की समझ विकसित कर पाना। दिन और दिनांक को पहचानना सीखेंगे। पहला सवाल है, छूटे हुए दिन को सही क्रम से मिलाइए एवं लिखिए। देखो ये सोमवार है, ये बुधवार है, बीच में क्या रह गया? मंगलवार। तो मंगलवार को यहाँ मिला दिया और लिखना भी है मंगलवार। आगे है सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, यहाँ क्या आएगा? शनिवार, ये वाला। शुक्रवार के बाद शनिवार और शनिवार के बाद में रविवार। ये शुक्रवार ये रहा यहाँ पर। आगे है दूसरा सवाल, कैलेंडर को देखकर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। अब देखो ये कैलेंडर है जनवरी 2023 का, इसको देखकर हमें इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। जनवरी महीने में कुल कितने दिन हैं? तो इसमें देखो कुल कितने दिन हैं जनवरी में, इकतीस दिन होते हैं और ये इकतीस दिन है यहाँ पर, तो ख का आएगा, यहाँ ख लिख दिया। अगला ग्यारह एवं पच्चीस तारीख को कौन सा वार है? देखो ग्यारह ये है, पच्चीस ये है, इनको कौन सा वार है? बुधवार। बुधवार कहाँ? ये रहा गया का। ये था कार्यपत्रक सैंतीस। अब देखो कार्यपत्रक अड़तीस। दक्षता है लंबाई, ऊंचाई अथवा दूरी का अनुमान अमानक इकाइयों से लगाने की समझ विकसित कर पाना। यानी अमानक इकाइयाँ कौन सी होती हैं? जिनको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता नहीं प्राप्त होती है वो होती हैं अमानक इकाइयाँ, यानी अपनी लोकल में जो चलती हैं लोकल इकाइयाँ, उनको बोलते हैं अमानक इकाई। पहला है बाल मेले के दौरान सलमा की कक्षा को कागजों की, कागज की झालरों से सजाया गया है। ये कमरा है, इसको कागज की झालर लगी हुई है। देखो ये यहाँ पर ये दरवाजा है, ये देखो ये खिड़की है और ये क्या है? ब्लैक बोर्ड है। सही का निशान लगाओ जहाँ सबसे लंबी झालर है। देखो दरवाजे, खिड़की और ब्लैक बोर्ड, सबसे लंबी झालर कहाँ है? ब्लैक बोर्ड पर।
अगला है, जहाँ सबसे छोटी झालर है तो सबसे छोटी झालर खिड़की पर है तो खिड़की पर लगा देंगे। अगला है दूसरा सवाल, शिक्षक ने कक्षा के कुछ छात्र बच्चों को, शिक्षक ने कक्षा के कुछ बच्चों को अपने अपने बैग से पेंसिल निकालकर टेबल पर एक साथ रखने के लिए कहा। देखो ये पायल की पेंसिल है, करीना की, कबीर की, दीनू की और राजू की। अब देखो तीसरा सवाल है, चित्र देखकर बताइए किसकी पेंसिल सबसे लंबी है। तो ये पेंसिल सबसे लंबी है, किसकी है? देखो कबीर की, तो क्या लिखेंगे? कबीर की। अगला है किसकी पेंसिल सबसे छोटी है, तो ये पेंसिल सबसे छोटी है, ये है दीनू की। आगे है पायल की पेंसिल राजू की पेंसिल से, देखो पायल की पेंसिल राजू की पेंसिल से बड़ी है, पायल की तो बड़ी है, लेकिन कबीर की पेंसिल से, पायल की पेंसिल राजू की पेंसिल से बड़ी है, लेकिन कबीर की पेंसिल से छोटी है। अगला है करीना की पेंसिल दीनू की पेंसिल से, अब देखो करीना की पेंसिल ये है, दीनू की पेंसिल ये है, तो करीना की पेंसिल दीनू की पेंसिल से बड़ी है, लेकिन पायल की पेंसिल से छोटी है। ये करीना की पेंसिल दीनू की पेंसिल से तो बड़ी है, लेकिन पायल की पेंसिल से छोटी है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करके जाना। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।